कुलू के राइसन में आयोजित जन्मंच में 87 जन शिकायतों का मौके पर ही निप्टारा किया गया इस तोरान उपायुक्त कुलू योनुस ने अधिकारियों को लोगों की समस्याओं को प्राथमिक्ता के अधार पर सुलजाने के निर्देश दिये जन्मंच के दोरान एक भूटा बेटी के नाम योजना के तहत दस बेटियों को 10-10 हजार उपे की FD भी वितरित की गई कुलू में आयोजित जन्मंच कारेक्रम में एक भूटा बेटी के नाम योजना की शुरुवात की गई और उपायुक्त कुलू योनुस और S.P. कुलू शालिनी अगनी हुतरी ने पेड लगा कर लोगों को पर्यावर्ण संदक्षन का संदेश दिया वहीं बेटी है अनमोल योजना के तहट कारेक्रम में महिला और बाल विगास विभाग द्वारा 10 बेटियों को 10-10,000 रुपए की FD बांटी गई मुख्यमंतरी ग्रहनी योजना के तहट 200 महिलाओं को गैस कनेक्शन भी वितरित किये गए कुलू के उपायुक्त यूनस ने सभी विभागों के अधिकारियों को जनता की समस्याओं का समाधान प्रात्मिक्ता के अधार पर करने के निर्देश दिये जिससे सरकार द्वारा चलाए गए जन्नमंच कारेक्रम से लोगों को समस्याओं का समाधान घर द्वार पर हो सके कुलू के उपायुक्त युनोस ने कहा कि जन्नमंच में 67 शिकायतों का निप्टा रा किया गया जिसमें 10 बेटियों को एक फूल का पौधा और 10,000 रुपए की राशी FD के रूट में भेंट की गई जो ये जन्नमंच हमारे जो राइसन में हम इसको आज हमने किया है उसमें काफी लोग आए हैं और इसमें 67 शर्ट-सर्ट ऐसी जो ग्रिवांस ती जिसका मौके पर हमने दस दिन के भीतर भीतर इन शिकायतों का निवारन करेंगे आज इस जन्नमंच के माधियम से बेटी है अनमोल, बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ के साथ एक बूटा बेटी के नाम की स्कीम जो हिमाचल परदेश सरकार की तरफ से शुरू की गई जो आज हमने यहां से जिल उसके तहित गैस कनेक्शन भी हमने डिस्टिब्यूट किये हम यह इंशोर करेंगी सबी विभागों के साथ मिलके ताल मिल बिठा के कि जितनी यह ग्रिवांस हमारे पास है इसका जल से जल निवारन हो पाए इसके लावब कुछ ऐसी ग्रिवांस है जो नेशनल हाईवे कहीं टारिंग की प्रॉबलम है या उनकी वज़े से उनके बगीचे के डंगे या जो भी प्रॉबलम है उसका हम बुधवार को उसका समाधान्त करने की सिटी चनल के लिए कुलू से दिली ठाकुर की रिपोर्ट